हेलो स्टुटेंट, प्रेप्राइज में आपका स्वागत है जैसे कि हमने पीछे एक टेस्ट सीरीज है कि हमने अब देखने है कि हमें कितना याद रहा और कितना हम भूल चुके है तो यह हमारा टेस्ट सीरीज है सफलता परदान करना तो ये विदी वाक्या इच्छा बोदक वाक्या सिंट वाक्या बिसमयादी बोदक वाक्या ये हमारे पास चार दिये हो हमने चारों में से इसका सही अंसर क्या होगा तो जल्दी से कमेंट करिए कि आपका सही अंसर क्या है और यहां से देखी हमारा सही उतर हे भगवान मेरे बेटे को सफलता परदान करना तो देखो कि इसका सही उतर इसका सही उतर जो होगा वो होगा ख इच्छा बोधक वाक्या कि उसने बोला भगवान से उसने प्रात्ना की तो इच्छा गीव की इच्छा बोधक वाक्या है ये कौन सा है बगवान आंक का अंदा गांट का पूरा मोहावरा ये हमारे पास आंक का अंदा आंक का अंदा अंदा गांट का पूरा मूर्क किंतु धनी एक दम मूर्क जो ब्यक्ति अपना हित अनहित ना समझे हटी ब्यक्ती तो देखो कि हमारे पास महावरा आंक कांदा गांट का पोरा तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में आईए कमेंट करिए और सही उतर रेखिए आपका सही उतर जो है क मूर किंतु धनी ठीक है मूर किंतु धनी प्रेस नमबर तीन प्रेस नमबर तीन यह एक वाक्यांस है हमारे पास यह एक वाक्यांस है तो हमने एक वाक्या बनाने एक सब्द बनाने जिसके आने की तीथी ग्यात ना हो जिसके आने की तीथी ग्यात ना हो तो उसको हम क्या कहेंगे अगंतुक अहेतुक अतिथी अकस्मिक तो आकस्मिक ठीक है तो जिसके आने यह हमारे पास एक वाक्या है तो हमने एक सब्द में वाक्या जो है उसका एक सब्द बनाना हमने तो क्या होगा इसका सही उतर हमारे पास इसका सही उतर जो होगा वह होगा ग अतिथी ठीक है अब प प्रित्वी, जल, अंबर, पाताद, तो यह जो हमारे पास ठीक है, अवनी का बिलोम क्या होगा प्रित्वी, जल, अंबर या पाताद, तो इसका सही उत्र देखो, इसका सही उत्र जो होगा, वह होगा गर, अंबर, इसका अवनी का, बिलोम, प्रेस नमबर पांच, ठीक है, य जो इंदर पर विजे प्रापत कर चुका हो कहलाएगा अब क्या कहलाएगा कि इंदर जये इंदू जितेंद्रिया या इंदर जीत जिसने इंदर पर विजे प्रापत कर चुकी है ठीक है जो इंदर पर विजे प्रापत कर चुका है तो वो क्या कहलाएगा वो क्या कहलाएगा तो हमारा सही उत्र जोगा होगा इंदर जीत इंदर को जीतने वाला ठीक है अब प्रस नमबर छे अकल के घोड़े दोड़ाना मुहावरे का सही अर्थ है अकल के घोड़े दोड़ाना या मुहावरा है इसका सही अर्थ हो बुद्धी का प्रयोग करना बुद्धी मान होना ब बुद्धी का परियोग ना करना, देखो की, अकल के घोडे दोडाना, तो इसका सही उत्र क्या होगा, इसका सही उत्र जो होगा, वो होगा, कर, बुद्धी का परियोग करना, प्रेस नम्बर साथ खोपड़ी गंजी करना मुहावरे का आर्थ है यह हमारे पास एक मुहावरा है कौन सा खोपड़ी गंजी करना कश्ट देना, मृत्यू होना, भहुत मारना या धनी ब्यक्ती तो खोपड़ी गंजी करना जिसका सही उतर क्या होगा जल्दी से comment में ये comment करिए उत्र लिखिए और हमारे पास जो उत्र है वो होगा ग बहुत मारना ठीक है प्रेस नंबर आठ प्रेस नंबर आठ जो होगा 100 क्रोर की संक्या है अब 100 क्रोर की संक्या जो है वो क्या कहलाएगी 100 क्रोर आरब सतम क्रोड क्रोड सतक तो सो क्रोड की संक्या क्या कहलाएगी तो क्या कहलाएगी सो क्रोड की संक्या हमारे पास उत्तर जो होगा वो क्या होगा क एक सो क्रोड आरव सतम क्रोड क्रोड सतक देखो ख अरव संक्या सो क्रोड की क्या कहलाएगी अरव अब प्रस नमबर नो जो ब्यक्तिक ग्रीव है समाज उसे डैस की भावना से देखता है अब जो ब्यक्तिक ग्रीव है समाज उसे किस भावना से देखता है तो कुंठा, हीन्ता, लज्जा या नीच्टा जो ब्यक्ति ग्रीव है समाज उसे डैस की भावना से देखता है तो किस भावना से देखता है समाज उसे सही उत्तरिस का होगा ख, हिंता प्रेस नमबर 10 अब देखो कि 10 फूल, फूल में कौन सा समाज है अब एक तो इसके बीच में एक चिन लगा हुआ चिन लगा हुआ है, ये कौन सा चिन है, योजिक चिन है अब ऐसा कौन सा समाज है जिसके बीच में योजिक चिन का हम प्रियोग करें दी करते हैं या करेंगे तो इसका सबसे पहले विग्रेज होगा, क्या होगा फल, फूल फल फूल का हम क्या करेंगे विग्रह करेंगे क्या फल और फूल इसका ये विग्रह हो गया अब और ठीक है अब देखो कि फल फूल का द्विगुसमास, द्वंदव, कर्मधार्या या अबेभाव तो एक तो हमारे पास ये योजक चिन लगा हुआ है दूसरी बात जब हमने इसका विग्रह किया फल और फूल बना तो इसका सही उतर जाओगा वो होगा ख़ द्वंदव प्रेस नमबर ग्यारा अब प्रेस नमबर ग्यारा जो है ठीक है जो कोई उतर ना दे सके जो कोई उतर ना दे ना लगा हुआ कि कोई उतर ना दे सके लाजवाब बाशाल मूर्ग या मूर्ग ठीक है तो जो कोई उतर ना दे सके इसका सही उतर ज क्या होगा हमारे पास सही उतर जो होगा वो होगा को लाजवाब ठीक है अब प्रेस नमबर बारा प्रेस नमबर बारा जो है 20 मेया मादी ठीक है 20 मेया बोधक चिन कौन सा है अब हमारे पास ये 4 चिन लगे हुए ठीक है पहला कौन सा है देखो दूसरा तीसरा और ये चोथा जो हमारे पास ठीक है तो 20 मेया आदी हरानी को उत्पन करने वाले वाक्य में की चिन का हम प्रयोग करेंगे ठीक है तो इस कौन सा हिचरोगा इसका सही उत्र क्या होगा हमारे पास इसका सही उत्र ज्योगा गुशन का प्रयोग करेंगे किसमे विश्मयाधि बोध्क सब्दों में कि कि क् consistent अब प्रेस नंबर 13 मैस है अब तीर राहा आगे हमने क्या देखा हमने संक्या देखी सिर्फ संक्या देखी तीर राहा क्या आगे हमने संक्या कौन से देखी तीर संक्या देखी सिर्फ अब ये पूरे के चार्ज जो हमारे पास है अब संख्या वाला जिसके आगे सबसे पहले संख्या दी जाती है वो कौन सा स्मास होगा जब हम इसका क्या विग्रह करेंगे तो तीन राहों बाला इसका विग्रह क्या होगा तीन राहों बाला अब देखो इसका सही उत्र क्या होगा तो द्यूगू, तद्पूर्स, अबे ठीक है अबे भाव या फिर इन में से कोई नहीं इसका सही उत्र क्या होगा जल्दी से कमेंट करिए इसका सही उत्र जो होगा कर द्यूगू ठीक है तिरा तीन राहों बाला प्रेस नमबर चोदा बड़े बड़े खंबों में लोए के रसे बांद कर बनाया गया मार्ग अब क्या कहलाएगा ठीक है बड़े बड़े खंबों में लोए के रसे बांद कर बनाया गया मार्ग क्या कहलाएगा क्या है लक्षमन جूला राम जूला रज्जू मार्ग या पुल बड़े बड़े खंबों में लोए के रस्थे एक तो आपको पता होगा की रस्थे, अब रस्थे को यहां पर क्या बोलेंगे हम, ठीक है तो खंबों में लोए के रसे बांद कर बनाया गया मार्ग लक्षमन जूला राम जूला रज्जू मार्ग पुल तो इसका सही उत्र क्या होगा हमारे पास सही उत्र जो होगा होगा रज्जू मार्ग रज्जू का अर्थ क्या होगा रसी ठीक है रज्जू का अर्थ क्या होता है रसी अब प्रस नंब या कहावत तो पगड़ी स्वयम बादनी चाहिए बांदनी चाहिए दूसरे की पगड़ी में हाथ नहीं लगाना चाहिए अपनी पगड़ी स्वयम उतारनी चाहिए अपने सम्मान को बनाए रखना स्वयम से संबव है तो देखो इसका सही उत्र क्या होगा उपर लिका अपन पगड़ी अपने हाथ तो ये कहावत है तो क्या होगा इसका सही उत्र होगा घर अपने समान को बनाए रखना स्वयम से संभव है ठीक है अपने समान को बनाए रखना अपना समान क्या होता इजित ठीक है को बनाए रखना स्वयम से संभव है जो किसी के प्रती असक्त हो कहला असक्ति अस्थावान अस्थावान ठीक है असक्ति आस्थावान अनुरक्त या विरक्त ठीक है जो किसी के प्रती असक्त है कहलाएगा इसका सही उत्र क्या होगा सही उत्र जोगा वह होगा गह अनुरक्त ठीक है प्रस नंबर हमारे पास प्रस जो है सत्रा जो है घड़ी है अब घड़ी जो है कौन सा है तद्सम तद्भव देशज विदेशज घड़ी अब घड़ी का प्रिव तद्सम जो उसके समान तद्भव उससे उत्पन हुआ देशज देश में जन्वा हुआ, विदेश में जन्वा हुआ, अब देखो कि घड़ी, तरसम जो वाक्या होंगे, वो होंगे क्या, वो वाक्या संस्कित से सीधे हिंदी में आकर उनका प्रियोग भी संस्कित जैसा ही होगा, ठीक है, अब तद्भव जो वाक्या संस्कित से आकर सीधे हिंदी मे हिंदी में बन जाएंगे वह वाक्या तदभव। आगे देश में जन्म हुआ जैसे हम आप अपनी जो बोल जाल की भासा जो है उसका प्रियोग करेंगे विदेशिज अंगरजी भासा विदेश में जन्मा हुआ सब्द। ठीक है तो घड़ी देखो कि घड़ी कौन सी है घड़ी है क्या तसम तदभव देशज या भी देशज तो इसका सही उत्र क्या होगा इसका सही उत्र जोगा ख तदभव ठीक है प्रेस नमब अठारा तो बोली में कौन सा प्रत्या है बोली अब बोली में कौन सा प्रत्या करेंगे हम सब्दों से पहले या धातूं से पहले करेंगे तो यहां पर हमारे पास अब देखो कि यह सब्द है इसके लास्ट में हमने देखना है कि कौन सा जो प्रत्या वह लगा वह सिर्फ हिंदी में ए एरा आस या यह तो देखो कि बोली में कौन सा प्रत्या है जल्दी से कमेंट बॉक्स में आईए उत्र लिखी अपना तो इसका से ही उत्र होगा क इ ठीक है अब प्रेस नमबर 19 दाल में काला होना संदे की बात होना सही बात होना दाल खराब होना सिकायत करना अब देखो कि दाल में काला होना संदे की बात सही बात होना तो यह हमारे पास एक कहावत है लोकोक्ती है तो इसका सही उत्र होगा गए तो देखो इसका सही उत्र जो होगा वो होगा घर सिकायप करना ठीक है 20, निवन में से एक सुद वाक्या छांटिये यह पूरे के चार वाक्या दिये हुए हम इन में से एक सुद वाक्य देखना है कि एक चाय का प्याला लाओ उसने भाषन किया सभा में परतेक सदस्य की यह राय थी मैं अपनी कलम से लिखता हूँ इसका सही वाक्या क्या होगा इसका वाक्या जोगा कर एक चाय का प्याला लाओ प्रेस नंबर 21 जो इस लोग से जुड़ा हो यह वाक्यांस है वाक्या बनाएंगे हम जो इस लोग से जुड़ा हो एहिक पारलोकिक लोगवद या लोगचितर ठीक है जो किस से जुड़ा हो जो इस वाक्या से जुड़ा हो क्या कहलाएगा इसका स सर्ष्वती का प्रयवाची सब्द अंबिका शार्था रमा यह उमा किसका सर्ष्वती का प्रयवाची है तो प्रेवाची क्या होगा तो कमेंड बाइए उत्तर लिखे अपना इसका सही उत्तर क्या होगा इसका सही उत्तर होगा ख शार्दा ठीक है किसका सर्श्वती का प्रेश नम्ब तेईस मोटापा सब्द क्या है मोटापा सर्वनाम विशेशन संग्या या क्रिया मोटापा तो मोटापा है क्या सही उत्तर इसका क्या होगा ग संग्या ठीक है धूमे बाल स्फेद करना अब धूमे बाल स्फेद करना ठीक है अनुभवहीन होना बहुत चतर होना ठीक है कथिन प्रिश्रम बाते बनाना काम कम करना ठीक है धूमे बाल स्फेद करना तो क्या होगा इसका सही उत्तर इसका सही उत्तर जोगा क्या अनुभवहीन होना ठीक ह 25 अब महाप्राण वर्ण है आपको पता है कि अलप्राण महाप्राण तो महाप्राण अलप्राण में आपको पता है कि वर्ण का कौन सा पहला तीसरा और पांचवा वर्ण आएगा ठीक है आप देखो कि महाप्राण में क्या आएंगे महाप्राण में एक तो आपके अंतस्त होंगे साथ में दूसरा और चोथा वर्ण आएगा तो यहाँ पर देखो कि दूसरा और चोथा वर्ण कौन सा है महाप्राण वर्ण है और साथ पर अंतस्त तो देखो कि स, य, र, व कौन से महाप्राण जो है तो महाप्राण कौन सा है ये वर्ण है देखो इसका सही उतर जो होगा वह होगा क्या सही उतर होगा ख, य, ठीक है तो student ये था आज का हमारा जो हमने 25 प्रेसन की थे उसकी ये उत्तर माला है ठीक है ये हमारे पास उत्तर माला है तो आज का हमारा जो ये 25 प्रेसनों का मत्तपूर्ण सैट जो था ठीक है तो हमने बीच में अवाक्यांस डाले कार्क डाले और जो हमारे पास जो विशेशन थे ठीक है संग्या और साथ मे हमारे पास जो मुहावरे थी वो डाले ठीक है तो आज जो हमारा ये था टॉपिक जो था ये प्रस्नों का था टेस्स सीरिस थी एक कल हम कुछ नया लेकर आपके सामने उपस्तित होता हूँ धन्यवाद